नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। Congress के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व दर्जा राज्य मंत्री व किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष गोपाल रावत ने कहा है कि Congress 2022 का चुनाव पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत के नेतृत्व में लड़ेगी और सत्ता में दोबारा वापसी करेगी। ये अपने कार्यालय पर आयोजित प्रेस वार्ता में Congress के पूर्व दर्जा राज्य मंत्री एवं किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष गोपाल रावत ने कहा है, पूरे प्रदेश में बदलाव की लहर चल रही है तथा प्रदेश की जनता बदलाव चाहती है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश की हर विधानसभाओं से लेकर ग्राम सभाओं तक हरीश रावत और हरीश रावत की चर्चा हो रही है। उन्होंने कहा है कि राज्य बनने के बाद 2002 में पहले विधानसभा चुनाव Congress ने हरीश रावत के नेतृत्व में लड़ा था। राज्य में अब तक जितने विधानसभा चुनाव हुए हैं सब हरीश रावत की अगुवाई में लड़े गए हैं और आगामी 2022 का विधानसभा चुनाव भी हरीश रावत के नेतृत्व में लड़ा जाएगा।
मेरा और उत्तराखंड के Congress जनों का ये आह्वान है सोनी से श्रीमती सोनिया गांधी राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी से कि हरीश रावत जी को ही उत्तराखंड का चेहरा प्रोजेक्ट किया जाए। इसमें बहुमत के साथ में Congress फिर से पुनः जीवित हो। भाई साठ सीटें तो छोड़िए, जनता से पूछिए ना, उत्तराखंड की जनता से पूछिए, जनता ने किस कदर से जनता तराई तराई के हो रही है bjp से, ये आप लोगों को खुद मालूम है। युवा बेरोजगार है।
हल्द्वानी में पुलिस और प्रशासन का इकबाल खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई तस्वीर इस बात की तस्दीक कर रही है कि 10 जनवरी की रात को डीएम कैंप के सामने चर्च कंपाउंड परिसर में फायरिंग की गई, जिसकी तस्वीर सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। यही नहीं, फायरिंग करते हुए युवक की साफ सीसीटीवी कैमरे में देखा भी जा सकता है। लिहाजा ये घटना का वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और पुलिस को इस बारे में जानकारी तक नहीं है। एसपी सिटी अमित श्रीवास्तव ने जब मीडिया से इस बारे में बयान लेना चाहा तो उनके द्वारा भी यही घटना प्रकाश में ना होने पाया गया। हालांकि वीडियो देखने के बाद एसपी सिटी अमित श्रीवास्तव ने मीडिया से कहा है कि इसकी जांच कराई जाएगी। यदि ये घटना सही साबित होती है तो उचित कार्रवाई भी की जाएगी। गौरतलब है कि डीएम कैंप के पास इस तरीके के खुलेआम गोली चलाने की घटना के वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस की रात्रि गश्त पर सवाल उठ रहे हैं।
नहीं, अभी ऐसा पुलिस के पास कोई ऐसी सूचना नहीं आई है औपचारिक रूप से कि कहीं कोई फायरिंग हुई है, लेकिन अभी जैसा कि आप लोग बता रहे हैं कि एक वीडियो इस तरह का चल रहा है, तो हम इस वीडियो की जांच करवा रहे हैं, किस डेट का है, किस स्थान का है और इसमें कौन लोग हैं, हम उनको वेरीफाई करेंगे और अगर ऐसी कोई घटना होगी तो उसमें पुलिस की कार्रवाई भी करेंगे।
विधानसभा क्षेत्र के गौलापार का बगजाला गांव आज भी मूलभूत सुविधाओं को तरस रहा है। सड़कें टूटी हुई हैं, बिजली के तार लटके हुए हैं, सरकारी नल खराब हैं। गांव के पूर्व प्रधान के अनुसार प्रदेश सरकार की अनदेखी के चलते गांव में विकास कार्य अधूरे पड़े हुए हैं। आपको बता दें कि करीब 4000 आबादी वाले इस गांव में 1700 से अधिक मतदाता हैं। इधर पूर्व प्रधान यशपाल आर्य का कहना है कि गाँव की ज़्यादातर सड़कें टूटी पड़ी हैं तथा गाँव का मुख्य मार्ग भी उखड़ा पड़ा हुआ है। सड़कें खराब होने से गाँव के लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उन्होंने कहा है कि विधानसभा क्षेत्र में bjp विधायक के होने के बावजूद यहाँ के लोग मूलभूत सुविधाओं को तरस रहे हैं। सरकार की तरफ से विकास कार्यों के लिए कोई भी सुविधा उपलब्ध नहीं कराई जाती है। वहीं बिजली की तारें भी जर्जर हालत में हैं, जो गांव में काफ़ी नीचे तक लटक रही हैं।
सड़कें यहाँ पर बुरी हालात पर पहुँच चुकी हैं और बिजली के तारों की हालत बड़ी बेकार हो चुकी है। पानी के जो पाइपलाइनों की हालत है बड़ी बेकार हो चुकी है। और दूसरा, आज भी पंचायत यहाँ से पैसा वसूल करके लेके जा रही है, लेकिन मोहर लगाने के नाम पर बिल्कुल कतई हमारा ये बंद हो चुका है। मोहरों का खेल भी बंद हो गया है। नरेगा के जो काम आते थे वो सारे काम बंद हो चुके हैं। अधिकतर महिलाएँ जो एक रोज़गार पर निर्भर रहती थी नरेगा के, अब वो आज बेरोज़गारी के कगार पर पहुँच चुकी हैं। माली हालत ख़राब हो चुकी है। हमें ना ही कभी दूध विभाग से कभी कोई ऐसी व्यवस्था मिल पा रही है, ना ही सारे विभागों से लगभग लगभग निराशा ही मिलनी शुरू हो चुकी है। ऐसे हालात हो गए।
उत्तराखंड के मसूरी में मंगलवार को छावनी परिषद बोर्ड की बैठक हुई है। बैठक में छावनी अध्यक्ष ब्रिगेडियर सत्यनारायण सिंह ने विकास कार्यों को लेकर कई प्रस्तावों को सर्वसम्मति से पास किया। बोर्ड बैठक में निर्णय लिया गया है कि छावनी परिषद के एंट्री गेट पर भव्य स्वागत द्वार का निर्माण करवाया जाएगा। उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध में कई पाकिस्तानी टैंकों को ध्वस्त करने वाले परमवीर विजेता डॉक्टर अब्दुल हामिद के लेख को प्रदर्शित किया जाएगा। वहां एक टैंक भी रखा जाएगा। वहीं प्रवेश द्वार पर पुलवामा में आतंकी मुठभेड़ में शहीद हुए मेजर विभूति शंकर की मूर्ति स्थापित की जाएगी, जिससे कि उनकी शहादत को याद किया जा सके।
वन वे का भी आज प्रपोजल पास कर दिया गया है, अब ट्रैफिक की समस्या नहीं होगी। साथ ही कुछ ऑप्शन होने हैं तो उन ऑप्शन को जल्द से जल्द कराने का। जहाँ तक म्यूजियम की वो है, ये बहुत ही अच्छी पहल है और हमारी किस्मत बहुत अच्छी है कि हमारे यहाँ ऐसे लोग रहते हैं जो लंढौर के बारे में इतना सोचते हैं, चाहे विशाल भारद्वाज जी हों, दीपक मधोक जी हों या आपके प्रमोद कपूर जी, किरण कपूर जी हैं। इन लोगों ने एक म्यूजियम बनाने की जिसमें लंढौर की संस्कृति दिखाई जाएगी, विरासत दिखाई जाएगी और एक फिल्म लंढौर के ऊपर बनाई जाएगी।
और वहीं मसूरी छावनी परिषद क्षेत्र में लगने वाले जाम को लेकर छावनी परिषद के अध्यक्ष ने नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा है कि छावनी परिषद का विकास तभी संभव है जब यहाँ के लोग जाम से निजात पा सकेंगे। उन्होंने मुख्य अधिशासी अधिकारी अभिषेक राठौड़ को जाम के झाम से निजात दिलाने को लेकर एक्शन प्लान तैयार करने के निर्देश दे दिए हैं। छावनी परिषद की बैठक में बॉलीवुड के पहले मशहूर फिल्म निर्माता निर्देशक विशाल भारद्वाज, किरण कपूर, दीपक और अभिषेक राठौड़ ने वर्चुअल बोर्ड बैठक में हिस्सा लिया। इस दौरान विशाल भारद्वाज ने मसूरी छावनी क्षेत्र में छावनी और लडौर बाजार के इतिहास को लेकर एक म्यूजियम व छोटा ऑडिटोरियम बनाने की मांग की है, जिसमें स्थानीय युवा और बच्चों के अंदर फिल्मों में करियर बनाने की जानकारी दी जा सकेगी। इस दौरान बोर्ड बैठक में निर्णय लिया गया है कि छावनी परिषद की एंट्री गेट पर भव्य स्वागत द्वार का निर्माण भी कराया जाएगा।
और वहीं मसूरी कैंपटी रोड छतरी वाले बैंड के पास एक बड़ा हादसा हो गया, जिसमें एक ट्रक अनियंत्रित होकर सड़क किनारे भंवर सिंह चौहान की दुकान में जा घुसा। गनीमत रही है कि दुकान में घटना के समय कोई मौजूद नहीं था, नहीं तो बड़ा हादसा हो जाता। घटना में ट्रक चालक बुरी तरीके से घायल हो गया, जिसको 108 एंबुलेंस की मदद से मसूरी के सिविल सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया है। वहीं घटना की सूचना मिलते ही मसूरी पुलिस मौके पर पहुंची है और ट्रक में फंसे ट्रक चालक को स्थानीय लोगों की मदद से निकालकर उसे अस्पताल भिजवाया गया है। मसूरी कोतवाल देवेंद्र अग्रवाल ने बताया कि सुबह के समय ट्रक मसूरी कैंपटी की ओर जा रहा था कि अचानक ट्रक के ब्रेक फेल हो गए, जिससे ट्रक अनियंत्रित होकर सड़क किनारे दुकान में जा घुसा। इसमें दुकान में रखा सामान भी क्षतिग्रस्त हो गया है। वहीं ट्रक चालक छोटू खान निवासी बिहार भी गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिसको एम्बुलेंस से अस्पताल ले जाया गया है। वहीं ट्रक क्लीनर संतोष बाल बाल बच गया है। उन्होंने बताया कि मामले की जांच अभी की जा रही है। मसूरी में उत्तराखंड सफाई कर्मचारी संघ के प्रदेश अध्यक्ष रहमत मसीहा द्वारा मसूरी में वाल्मीकि समाज के लोगों के साथ बैठक की गई है, जिसमें उनकी समस्याओं को सुना गया है। इसे लेकर वाल्मीकि समाज के लोगों ने मसूरी में ठेका प्रथा व आउटसोर्सिंग से कर्मचारियों को रखे जाने का विरोध किया है। वहीं प्रदेश भर में ठेका प्रथा और सफाई कर्मचारियों को आउटसोर्सिंग से रखे जाने पर देवभूमि उत्तराखंड सफाई कर्मचारी संघ प्रदेश भर में सरकार के खिलाफ आंदोलन करेगा, जिसे लेकर देवभूमि सफाई कर्मचारी संघ की बीस जनवरी को हरिद्वार में प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक होगी, जिससे प्रदेश स्तर में होने वाले आंदोलन की रणनीति भी बनाई जाएगी। पत्रकारों से बात करते हुए देवभूमि उत्तराखंड सफाई कर्मचारी संघ के प्रदेश अध्यक्ष रहमत ने बताया कि प्रदेश में सफाई कर्मचारी का हाल बेहाल है। उत्तराखंड राज्य बनने के बाद सफाई कर्मचारियों की उम्मीद थी कि छोटे राज्य बना है और उनमें उनकी समस्याओं का निदान होगा। मसूरी में देहरादून मसूरी पुरुकुल रोपवे पर एक बार फिर से शिफन कोर्ट से बेघर हुए चौरासी परिवार ने विरोध करना शुरू कर दिया है। सोमवार को पुरुकुल रोपवे प्रोजेक्ट के तहत मुख्य द्वार पर गेट लगाया जा रहा था, जिसका शिफन कोर्ट के लोगों ने विरोध किया और गेट ना लगने दिया। शिफन कोर्ट के विरोध के बाद मसूरी पुलिस कोतवाल देवेंद्र अग्रवाल के नेतृत्व में भारी पुलिस बल मौके पर पहुंच गया, जहां पर शिफन कोर्ट से बेघर हुए लोगों को और पुलिस के बीच तीखी नोकझोंक भी हो गई। शिफन कोर्ट से लोगों का कहना है कि सरकार द्वारा करोड़ों रुपए लगाकर पुरुकुल रोपवे में प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, परंतु चौरासी परिवारों को बेघर करके सड़कों पर छोड़ दिया गया है। आज उनके बच्चे और महिलाएं परेशान हैं, हवागर पर रातें गुजार रहे हैं, पर ना तो कोई जनप्रतिनिधि और ना ही कोई प्रशासनिक अधिकारी उनकी ओर ध्यान देता है।
किराए कोई सड़कों पर रह रहे हैं और हमारी आगे की रणनीति ये होगी कि हम ये जो अब नया रूप लेगा, इस हम लोग नया एक उग्र आंदोलन के रूप में हम लोग समस्त सपनकोट वासी खड़े होंगे। और अभी जो उत्तराखंड में वर्तमान जो शासन प्रशासन है, उत्तराखंड सरकार है, हम साथ ही उत्तराखंड सरकार को ये चेतावनी देते हैं कि हम जो पिछले छह महीने से जिस प्रकार से आज हम दर दर की दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, हम इसको एक नया उग्र आंदोलन करते हुए उत्तराखंड शासन और प्रशासन को ये चीज़ हम बताएंगे।
फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।